हथेली पर बनी हुई रेखाएँ इंसान के भविष्य के बारे में बताती हैं। हथेली पर बने हुए रेखा हमारे शिक्षा, संपत्ति, भाग्य, मान, सम्मान, विवाह, संतान एवं जीवन के पूरी कहानी के बारे में विस्तार से बताती है। हस्तरेखा शास्त्र के जानकारों का कहना है कि हथेली पर बने कुछ निशान बहुत शुभ माने गए हैं। साथ ही कुछ ऐसे भी निशान हैं जो अशुभ होते हैं, जिसके चलते व्यक्ति को पूरी जीवन भर मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। वहीं कुछ निशान ऐसे होते हैं जिसके चलते बिना दिक्कतों के व्यक्ति अपने जीवन में तरक्की पाता है, तंगहाली एवं मुसीबतों से मुक्त रहता है। आइए जानते हैं कि आपके हथेली के ये तीन अशुभ निशानों के बारे में। एक, टूटी हुई या फिर कटी हुई रेखा। हमारी हथेली के बीच में जो रेखा होती है, यह अगर बहुत गहराई और साफ दिखाई दिखे तो इंसान बहुत भाग्यशाली होता है। यही अगर यह रेखा टूटी या कटी हुई हो या फिर आज ही गई हो तो जीवन भर व्यक्ति को कष्टों का सामना करना पड़ता है। जीवन में सुख से ज्यादा तकलीफ से गुजरना पड़ता है। भाग्य रेखा पर तिल। यदि किसी व्यक्ति के भाग्य रेखा पर तिल बना हो तो यह एक शुभ संकेत माना गया है। कहा जाता है कि इन मनुष्य के जीवन में रुकावट आता है, जिससे व्यक्ति के जीवन में काफी संघर्ष का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा लोगों को जीवन भर कर्ज लेकर चुकाना पड़ता है। इनके खर्च पर कोई नियंत्रण नहीं होता है। हथेली पर क्रॉस का निशान। हथेली के मध्यमा उंगली के नीचे शनि पर्वत पर क्रॉस का निशान हो तो बहुत अशुभ माना गया है। शनि पर्वत पर क्रॉस का निशान का अर्थ है लड़ाई झगड़े एवं दुर्घटना, एक्सीडेंट की संभावना होती है। जिन लोगों के हथेली पर एमएम के निशान होते हैं वह बहुत भाग्यशाली होते हैं। इनके जीवन में कोई कष्ट नहीं होती है।